का बनाया ना, ठीक उसी तरह से इसको भी बनाना है, सेम उसी तरह से बनाना है। क्या लिखेंगे पहले, हल, ठीक है। इन सभी को हमें क्या करना है, परिमेय अपरिमेय संख्या ये सिद्ध करना है, सारे अपरिमेय संख्या ही है। तो पहला नंबर में क्या दिया हुआ है, एक बटा रूट दो, यही दिया हुआ है ना। तो लिखेंगे, मान लेते हैं, माना कि एक बटा रूट दो एक परिमेय संख्या है। क्या है, परिमेय संख्या है, मान लिया। जब मान लिया तो हम इसको p बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं, या एक बटा रूट दो बराबर p बटा क्यू, है ना। जब ये p बटा क्यू और ये p बटा क्यू होता है, क्या होता है, तो ये p और q पूर्णांक है, क्या है, पूर्णांक है। साथ में ये जो q है ये हम लोग का जीरो नहीं है। एक और कंडीशन है, p और q जो है क्या है, सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या है, ठीक है। अब सहभाज्य संख्या क्या होता है, ये तो सारे वीडियोस में, हर वीडियो में बताते आ रहा हूँ, कितनी बार बताऊंगा, ठीक है। यानी P और Q में एक के अलावा और दूसरा कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। वैसे इस पॉइंट का इसमें उतना ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगा, फिर भी लिख लिया। चलो आगे लिखेंगे। अब क्या करेंगे हम लोग, देखो एक तरफ कर देते हैं रूट तो दो को एक तरफ, बाकी सबको एक तरफ कर लेते हैं। चलो बारी बारी से करते हैं, इस q को इधर और इस रूट टू को इधर। तो q और एक को गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये q हो जाएगा, ठीक है। और ये रूट दो और p को गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट दो p हो जाएगा, ठीक है। या हम एक स्टेप और कर सकते हैं, वैसे यहाँ डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो इसलिए ना दिक्कत हो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा एक स्टेप और बढ़ा दिया। क्रॉस गुना करना, ठीक है, इसको इसके साथ और इसको इसके साथ गुना कर दिए, कर दिए। अब क्या होगा, देखो ये जो p है इस रूट दो के साथ गुना हो रहा है तो बराबर की इस पार लेके आ जाना है, रूट दो को अकेले छोड़ देना है और इस p को एक तरफ लेके आ जाना है। तो p ये रूट दो के साथ गुना हो रहा है तो बराबर की इस पार आ जाएगा तो भाग हो जाएगा, यानी कि ऊपर q और नीचे नीचे p हो जाएगा, ठीक है, और इधर हो जाएगा रूट दो, ठीक है। अब हमने क्या माना है कि ये p और q ये पूर्णांक हैं, बोलेंगे चूंकि p q क्या है, पूर्णांक है, पूर्णांक है, ठीक है, इसलिए ये q बटा p, ये q बटा p, ये दोनों पूर्णांक है तो q बट, इसलिए q बटा p परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। अब बताओ भाई, जब ये परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या होगा, है ना? तो बोलेंगे इसलिए, या इसको इधर लिख लो, इसलिए ये भी क्या हो गया, रूट दो एक परिमेय संख्या होगी। ठीक है, ये जब हमारा परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या होगा, क्योंकि दोनों तरफ बराबर, बराबर का मतलब है कि दोनों बराबर है, ये भी परिमेय तो ये भी परिमेय है, लेकिन हम लोग जानते हैं कि भाई ये रूट दो तो परिमेय संख्या है नहीं, है ना। लिखेंगे परंतु रूट दो एक परिमेय अपरिमेय, रूट दो एक अपरिमेय अपरिमेय संख्या है। ठीक है, ये हमारा रूट दो अपरिमेय संख्या। जब ये रूट अपरिमेय संख्या, रूट दो अपरिमेय संख्या है तो हमने जो माना वो क्या हो गया, गलत हो गया। तो बोलेंगे अतः, या एक के बारे में लिख दो, एक बटा रूट दो लिख दो, या लिख दो वैसे ही लिख दो, एक बटा रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, कोई दिक्कत? बस इतना लिखना है, हो गया, एक नंबर का हो गया। उतार लो इसको, या इसको ऐसे करते हैं, सेम ऐसे ही तो बनाना ही है ना, सेम ऐसे ही बनाना है, सिर्फ इसी को मिटाते हैं। ठीक है, दूसरा नंबर में है सात रूट पाँच है। ठीक है, तो लिख लेंगे माना कि सात रूट पाँच एक परिमेय संख्या है। क्या है?
एक परिमेय संख्या है। जब ये परिमेय संख्या है तो हम क्या करेंगे, ये सात रूट पाँच को p बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। और ये पी क्यू क्या होगा, तो पी क्यू पूर्णांक है, क्यू बराबर जीरो नहीं है, साथ में पी क्यू जो है सहभाज्य संख्या है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको एक तरफ कर लेंगे, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ रूट पाँच है ना, रूट पाँच को रहने दो अकेले में, ठीक है, बाकी को एक तरफ कर दो, तो क्या हो जाएगा, रूट पाँच इधर रह जाएगा। ये सात रूट पाँच के साथ गुना हो रहा है तो इधर आके नीचे गुना हो जाएगा, ठीक है, यानी भाग हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, पी बटा सात क्यू हो गया। अब इसको आगे बढ़ाने की जरूरत नहीं है, ये सारा पूर्णांक है, पी भी पूर्णांक, क्यू भी पूर्णांक और सात भी पूर्णांक, क्योंकि पी और क्यू को हम लोग पूर्णांक ले ही लिए हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे, हाँ इसको ये वाला चिन्ह लगा सकते हो, चूंकि यहां लिख लो, चूंकि सात पी और क्यू, चूंकि सात पी तथा क्यू पूर्णांक है, क्या है, पूर्णांक है, इसीलिए कौन, ये पी बटा सात क्यू, पी बटा सात क्यू एक परिमेय संख्या है। जब ये परिमेय संख्या है तो बोलेंगे भाई इसीलिए जो है ये सात रूट पांच क्या है, एक परिमेय संख्या होगी, ठीक है। जब हाँ यहां देखो रूट पांच, इसलिए रूट पांच जो है एक परिमेय संख्या होगी, परंतु रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है। रूट पांच क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। ये तीनों जब परिमेय पूर्णांक है मतलब ये परिमेय संख्या होगी, जब ये परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या होगा, है ना। लेकिन हम जानते हैं कि ये रूट पांच परिमेय संख्या तो नहीं है, तो हमारा मानना क्या हो गया, गलत हो गया। बोलेंगे अतः हमारा मानना गलत हुआ कि सात रूट पांच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या नहीं है मतलब, मतलब क्या हुआ, अतः यह, अतः सात रूट पांच एक अपरिमेय संख्या है। क्या है, अपरिमेय संख्या है। बस इतना सा लिख लेना है, उतार लो, ठीक है। अब तीसरा क्या करना, बस वैसे ही करना, तीसरा को भी ऐसे कर लेते हैं, उतार लो। तीसरा के लिए बस इसी को थोड़ा सा ये कर लेते हैं।
इसको सिर्फ बदल देंगे, हो जाएगा। देखो यहां लिखेंगे, तीसरा है छ जोड़ रूट दो है ना, तो यहाँ लिखेंगे छ जोड़ रूट दो एक परिमेय संख्या है। मान लिया, जब मान लिया तो हम क्या करेंगे, छ जोड़ रूट दो को p बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं, या रूट दो को अकेले हम यहाँ छोड़ देंगे और p बटा क्यू, उसके बाद देखो ये छ जो है जोड़ में है ना, इधर देखो इसका चिन्ह इधर देखना है, ये रूट दो, जैसे रूट दो, रूट दो किसमें है, जोड़ में है, तो रूट दो के आगे कोई चिन्ह नहीं लगाए, कोई चिन्ह नहीं लगाए का मतलब ये जोड़ में है, तो यहाँ जोड़ में है तो ये जोड़ में तो है ही है। अब इस छह को हम बराबर के इस पार लेके जा रहे हैं, तो छह किसमें है भाई, छह का चिन्ह कुछ है, कुछ नहीं, मतलब जोड़ में है, बराबर के उस पार लेके जाएँगे तो ये हो जाएगा घटा में, ठीक है, कोई दिक्कत। अब यहाँ देखो ध्यान से, इसको थोड़ा छोटा लिखते हैं, पी क्यू और ये छह क्या है, पूर्णांक है, बोलेंगे चूंकि छह पी तथा क्यू ये तीनों पी क्यू और ये छह क्या है, पूर्णांक है, क्या है भाई, पूर्णांक है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये पी बटा क्यू घटा छ एक क्या है, परिमेय संख्या है। ये क्या हो गया, ये पूरा पी बटा क्यू घटा छ, ये पूरा क्या हो गया हमारा, परिमेय संख्या हो गया। जब ये परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या होगा, बोलेंगे इसलिए रूट दो एक परिमेय संख्या है, परंतु ये जो रूट दो है क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। अतः हमारा मानना गलत हुआ कि जो है ये छ जो रूट दो क्या है, एक परिमेय संख्या है। मतलब ये हुआ, बोलेंगे अतः छ जो रूट दो ये एक अपरिमेय संख्या है। बस इतना सा करना था, सो हम लोग का ये बनकर तैयार हो गया, ठीक है। इसी तरह से उतार लो, सब हो गया, तीनों खत्म। एक दशमलव तीन का हम लोग का कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे एक दशमलव चार की ओर।